Hello and welcome to our programme फिल्मी फंडा और आज अपने इस खास कार्यक्रम में हम आपके लिए लेकर आए हैं फिल्मों से जुड़ी दिलचस्प कहानियाँ। जी हाँ, सिनेमाघरों में रिलीज़ हो गई है फिल्म पल पल दिल के पास और ड्रीम गर्ल, और इन दोनों ही फिल्मों को दर्शकों का भरपूर प्यार मिल रहा है।
सबसे पहले हम बात करेंगे पल पल दिल के पास की, जिसमें सनी देओल के बेटे का डेब्यू हुआ है। जी हाँ, करण देओल का ये पहला फिल्म है जिसमें उनके साथ जो है हीरोइन है वो सहर है और इस मूवी पर लोगों की काफ़ी उतनी ज़्यादा अच्छी प्रतिक्रिया देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन अगर सीन्स की बात करें तो फिल्म में काफ़ी अच्छे सीन्स दिखाए गए हैं हिमाचल प्रदेश के।
अगर हम छोटे शब्दों में कहें तो फिल्म से दर्शकों को जितनी खास उम्मीद थी वो उम्मीद पे करण देओल जो हैं वो खड़े नहीं हो पाए। लेकिन अगर आप सनी देओल के फ़ैन हैं और आप सनी देओल की झलकियां अगर करण देओल में देखना चाहते हैं तो आप इस फिल्म को ज़रूर देखिए, क्योंकि करण देओल को देख करके आपको लगेगा कि वो बिल्कुल हूबहू सनी देओल के किरदार में उन्होंने अपने रोल को बखूबी निभाया है।
जी, वहीं अगर हम दूसरी फिल्म की तरफ बढ़े और बात करें ड्रीम गर्ल की, तो ड्रीम गर्ल को दर्शकों का अच्छा रिस्पांस मिला है।
ड्रीम गर्ल एक ऐसी फिल्म, आयुष्मान खुराना अपने आप में ये नाम काफ़ी फेमस हो गया है। रोडीज से अपने करियर की शुरुआत करने वाले आयुष्मान खुराना आज बॉलीवुड में अपना परचम लहराते हुए दिख रहे हैं। खुशबू, आप सिनेमाघरों में गई, आपने दोनों ही फिल्मों को देखा, तो दर्शकों का जो रिव्यू था, दर्शकों का जो फीडबैक था, किस फिल्म के लिए ज़्यादा बेटर लगा आपको?
जी, अगर मैं सिनेमा घरों की बात करूं और सिनेमा घरों में लोगों की बात करूं तो ज़्यादा लोग जो है वो ड्रीम गर्ल को ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, क्योंकि उस उस थिएटर में मुझे ज़्यादा भीड़ देखने को मिली फिल्म की।
जी।
और अगर हम फिल्म की बात करें तो फिल्म में जो आयुष्मान खुराना है, इसमें वही हीरो है और वही हीरोइन ही है। अगर हम बात करें देखें तो नुसरत भरूचा का उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इसमें आ, मतलब उनको नहीं फिल्माया गया है, लेकिन अगर आयुष्मान खुराना की बात करें तो उनकी ये फिल्म पूरी तरह से उन पर बेस्ड है।
बेसिकली बॉलीवुड में एक चीज़ तो काफ़ी प्रचलन में खुशबू हमेशा से रहता है कि जो फिल्में बनती है वो बेसिकली हीरो पे बेस्ड होती है और हीरो ही जो होता है वो हीरो भी होता है और हीरोइन भी होता है। लेकिन इस फिल्म की खासियत ये है कि इसमें आयुष्मान हीरो भी हैं और हीरोइन भी हैं और वो लड़की बन करके लोगों का मनोरंजन कर रहे हैं।
जी।
अगर हम कपिल शर्मा शो की बात करें तो आप लोग उस शो का भरपूर प्यार दर्शकों को मिलता है उस शो को, तो उसमें लड़के जो हैं वो लड़कियों के किरदार में लोगों को हंसाते हैं। बिल्कुल उसी तरह आयुष्मान खुराना लड़की के किरदार में फिल्म में लोगों को, दर्शकों को हंसाते हुए नजर आ रहे हैं। खुशबू, अगर हम फिल्म के गानों की बात करें तो गानों का कितना रिस्पॉन्स अच्छा है मार्केट में?
अगर हम फिल्म के गीतों की बात करें, गानों की बात करें तो गाने जो है वो उसमें सबसे ज़्यादा जो ये रिंग वाला गाना है वो सबसे ज़्यादा फेमस हुआ है। कहीं ना कहीं आपने टिकटॉक पर भी देखा होगा कि लोग जो है टिकटॉक पर उस फिल्म के उस लाइन को जो है अपने एक्टिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं।
जी।
और दूसरी तरफ अगर हम बात करें फिल्म में पूरी तरह से जो है आयुष्मान खुराना ही आयुष्मान खुराना हर जगह वही दिखे हैं। लोग वहाँ पर उनके लिए पागल है, उनका आवाज़ को लेकर के लोग इतना ज़्यादा क्रेज़ में आ जाते हैं कि लोग उनसे शादी करने के लिए परेशान हो जाते हैं।
खुशबू, थिएटर के अंदर में जो दर्शक थे फिल्म को देख करके क्या रिस्पांस उनकी तरफ से आ रहा था? फिल्म को देख के तालियां, सीटियां किस तरह की बजाई जा रही थी?
फिल्म में आयुष्मान खुराना की आवाज़ सुनकर उनकी हर एक डायलॉग पर वैसे कमेंट करना अच्छी बात तो है नहीं, लेकिन पूरे थिएटर में मैंने आयुष्मान खुराना के लिए सीटी बजते और कमेंट करते हुए लोगों को सुना है।
जी। जी बिल्कुल सही कहा खुशबू आपने। आयुष्मान खुराना की अगर हम इससे पहले आई फिल्मों की बात करें तो अंधाधुन फिल्म जो है उसमें उन्होंने बेहतरीन अभिनय किया और उस फिल्म को नेशनल अवार्ड तक मिला। तो आप समझ सकते हैं कि आयुष्मान खुराना की फिल्में जो है बेहद खास होती है क्योंकि उसमें स्टोरी होती है। आजकल की फिल्में बेसिकली एक्शन बेस्ड होती है, लेकिन अगर हम आयुष्मान खुराना या फिर दो तीन गिने चुने एक्टर्स की बात करें तो इनकी फिल्मों में स्टोरी होती है, तो जो साफ तौर पर अगर हम ड्रीम गर्ल में कहें तो देखने को मिली है। खुशबू, और क्या इस फिल्म में दिलचस्प लगा आपको?
जी। इस फिल्म को अगर देखा जाए तो ये स्टार्टिंग से लेकर एंड तक पूरी तरह से दिलचस्प है, लेकिन एज अ इंडियन व्यूअर मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि ड्रामा इसमें थोड़ा और ज़्यादा होना चाहिए था।
होना चाहिए था, मतलब ड्रामा की थोड़ी कमी आपको लगी फिल्म में।
हाँ, मुझे इसमें बेसिकली एक ड्रामा लास्ट में एंड में फिल्म का first half is too good, लेकिन अगर हम बात करें सेकंड हाफ की तो हमने जैसा सोचा था कि लास्ट में जो इंडियन शोज़ के हिसाब से ड्रामा थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए, वैसा ड्रामा आपको देखने को नहीं मिलेगा।
खुशबू, आप इन दोनों ही फिल्मों को अगर स्टार्स देना चाहें तो आप फाइव में कितने स्टार्स ड्रीम गर्ल और पल पल दिल के पास को देना चाहेंगी?
जी, मैं पल पल दिल के पास को तो उतना ज़्यादा हाई रेट नहीं करना चाहूँगी, लेकिन अगर ड्रीम गर्ल की बात करें तो मैं उसको डेफिनेटली पाँच में से चार स्टार तो ज़रूर दूँगी।
चलिए, ये तो खुशबू थी, लेकिन मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि ड्रीम गर्ल जो है वो उस फिल्म ने काफ़ी अर्न कर लिए हैं पैसे, लोगों का भरपूर प्यार मिल रहा है। तो मैं दर्शकों को ये भी बता दूं कि पल पल दिल के पास है हमें करण देओल जो है पहली बार उन्हें लॉन्च किया है सनी देओल ने, उन्होंने फिल्म का निर्देशन किया है और इस फिल्म को आप ज़रूर जाके थिएटर में देखिए क्योंकि न्यू कमर है और अगर हम दर्शकों का प्यार न्यू कमर को मिलेगा तो आने वाले समय में अगर अक्षय कुमार के बेटे की बात करें या शाहरुख खान के बेटे की काम बात करें, बहुत जल्द वो भी फिल्मों में लॉन्च हो जाएंगे। तो अभी फिलहाल करण देओल लॉन्च हुए हैं और आप जाइए और इन दोनों ही फिल्मों का लुत्फ उठाइए। और भी मनोरंजन की खबरों के लिए आप बने रहिए सन्मार्ग लाइव के साथ। नमस्कार।